हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में। आज हम लोग इस वीडियो में सीखने वाले हैं कि 0.25 kVA का जो हमारा Transformer होता है उसका winding kaise किया जाता है, कैसे उससे आप उस Transformer से 12 वोल्ट का लूप निकाला जाता है, कैसे उसे रोटरी Switch में कनेक्शन करने के लिए 8 लूप निकाला जाता है, कैसे आप उससे अगर मान लीजिए कि 12 वोल्ट के अलावा अगर आपको 24 वोल्ट निकालना है, 25 वोल्ट निकालना है, 20 वोल्ट निकालना है, तो कैसे आप 0.25 kVA का जो Transformer होता है उससे आप अपने मनचाहे मन का जो वोल्टेज होता है वो आप निकाल सकते हैं, ठीक है। तो कैसे उसका कनेक्शन किया जाता है ए टू जेड हम आपको इस वीडियो में वही आपको बताने वाले हैं। इसका winding का डाटा पूरा क्लियर रूप से आपको समझाएंगे ताकि आपके मन में कोई डाउट नहीं रहेगा इससे रिलेटेड, ठीक है। तो चलिए गाइस, यदि आप इस Transformer का winding सीखना चाहते हैं, इसका कैलकुलेशन जानना चाहते हैं कि कैसे इसका कैलकुलेशन किया जाता है, तो बस आपको वीडियो को लास्ट तक वॉच करना है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर ना तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो गाइस ये हमारा 0.25 kVA का जो हमारा Transformer होता है उसका ये बॉबिन है, और ये जो बॉबिन होता है ना इसी के ऊपर पेपर का परत चढ़ा करके इसका winding किया जाता है और इसके ऊपर से यहाँ पर Transformer का कोर लगा दिया जाता है। समझ में आ रही बात? तो चलिए अब हम क्या करते हैं, पहले इस Transformer का यहाँ पर फिगर बना देते हैं और उस फिगर में आपको बता देते हैं कि Transformer से कितना लूप निकलता है और कैसे कहाँ पर कितना लूप निकाला जाता है वो हम आपको बता देते हैं, ताकि आपको जब आगे समझाएंगे इसका कैलकुलेशन तो आपको क्लियर रूप से समझ में आ जाएगा, ठीक है। इसको बॉबिन कहा जाता है, आगे समझ में। चलिए तो इसको साइड में रख देते हैं। चलिए देखिए यहाँ पर आपको हम बता रहे हैं कि जैसा कि मान लीजिए कि क्या हमारा Transformer का बॉबिन है, ठीक है, आपको फिगर से समझा रहे हैं, क्लियर रूप से समझ में आ गया, ठीक है। चलिए देखिए तो मान लीजिए कि हमारा क्या है Transformer का बॉबिन है, ठीक है, और इस पर क्या किया गया, winding किया गया, ठीक है, समझ में आ रही बात। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस प्रकार से यहाँ पर winding किया जाता है और सभी वायर जो होता है ना यहाँ पर इस सीरीज में जुड़े हुए रहते हैं। अरे समझ में। चलिए देखिए तो देखिए Transformer पर जब हम क्या करते हैं winding करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है, Transformer पर winding करना स्टार्ट करते हैं तो जो हमारा पहला लूप जो निकलता है ना वो हमारा कहलाता है कॉमन का। क्या कहलाता है, कॉमन का, जिसको हम न्यूट्रल वायर कहते हैं, ठीक है, समझ में आ रही बात। उसके बाद कुछ टर्न लगा करके यहाँ से हम क्या करते हैं, जो हमारा किट जो होता है ना उसमें Supply देने के लिए, मतलब हमको क्या 12 वोल्ट की जरूरत होती है तो 12 वोल्ट का क्या करते हैं हम यहाँ से लूप निकालते हैं, ठीक है, कितना का, 12 वोल्ट का एक लूप निकालते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या करते हैं, जो हमारा सेकेंडरी winding होता है वो स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो कुछ टर्न पर हम क्या करते हैं अगला लूप निकालते हैं, ठीक है, और इस Transformer में से टोटल हम क्या करते हैं 10 लूप निकालते हैं, ठीक है। तो 2 लूप यहाँ पर निकल गया, उसके बाद यहाँ पर 8 लूप निकलेगा जिसका कनेक्शन रोटरी Switch में किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एक निकल गया, ये हमारा हो गया 2, ठीक है, ये हमारा हो गया 3, सॉरी यहाँ पर ऊपर बता देते हैं, ये हमारा हो गया क्या, तीन हो गया, ये चार हो गया, ये पाँच हो गया, ये छः हो गया, और ये हमारा क्या हो गया, सात हो गया, ठीक है। और ये जो हमारा लास्ट वाला हो गया, ये हमारा लास्ट वाला आठवां लूप हो गया, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आठ लूप जो आपको दिखाई पड़ रहा है, एक से लेकर के आठ तक, इन आठों जो लूप है इसका connection rotary Switch में किया जाता है। जब आप steblizer खोलेंगे तो उसमें क्या किया जाता है, रोटरी Switch आता है, उसमें connection किया जाता है, ठीक है। तो इस Transformer का connection क्या आता है, अगर आपको रोटरी Switch में Transformer का connection नहीं में आ रहा है तो इसके ऊपर में मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया, वहाँ से जा करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं, या ऊपर स्क्रीन पर आई बटन पर यहाँ पर शो रहा है उस पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे की प्रक्रिया हम समझाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पहला जो हमारा निकला वो कॉमन का निकला, उसके बाद बारह वोल्ट का, और इसके बाद यहाँ पर आठ लूप निकला, जिसका connection हम क्या करते हैं, रोटरी Switch में करते हैं, ठीक है। तो कैसे कितना टर्न पर ये लूप निकला वही हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, ठीक है। इतना तो समझ में आ गया। चलिए इसको हम क्या करते हैं, साइड में रखते हैं यहाँ पर। चलिए देखिए, तो देखिए गाइस यहाँ पर जो इसकी प्रक्रिया है पहले हम लोग वो समझ लेते हैं, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर इस Transformer जो हमारा winding जो होता है, Transformer जो winding के लिए जो हमारा वायर होता है, जो हमारा तार होता है, ठीक है, समझ में आ रहा बात, उसको हम क्या करते हैं, वो हमारा Copper का होता है, तो उसमें हम क्या करते हैं, वो जो हमारा वायर होता है ना, वो वायर की जो लंबाई होती है, जैसे कि मान लीजिए कि उसमें से एक वायर लेंगे तो उस वायर को अगर आप 25 इंची नाप करके, ठीक है, उस वायर को आप 25 इंची माप करके, ठीक है, मापेंगे ना, तो वो 25 इंची का जो वायर होता है जो हम इसमें लपेटते हैं winding करने के लिए इसमें, ठीक है, वो हमारा क्या करता है, एक वोल्ट का निर्माण करता है। कितना वोल्ट का निर्माण करता है, एक वोल्ट का निर्माण करता है। अरे बात समझ में, 25 इंची का जो वायर होता है वो कितना वोल्टेज निर्माण करेगा, एक वोल्टेज निर्माण करेगा, ठीक है। समझ में आ रही बात, जैसा कि यहाँ पर आपको हम दिखा रहे हैं, देखिए गाइस ये हमारे पास क्या है, ये अभी Aluminium का वायर है, आपको हम केवल दिखाने के लिए यहाँ पर दिखा रहे हैं। तो मान लीजिए कि हमारा जो है ना इतना तक, ठीक है, यहाँ तक हमारा 25 इंची पूरा, ठीक है। तो इसको आप क्या करिएगा, जब इस बॉबिन में, यहाँ पर जब इस बॉबिन में आप इसको लपेटिएगा तो क्या करेगा, ये 25 इंची का जो वायर है ये एक वोल्ट का निर्माण करेगा, ठीक है। इतना तो समझ में आ गया क्लियर रूप से। चलिए तो यहाँ पर देखिए 25 इंची का वायर एक वोल्ट का निर्माण करेगा। अब चलिए अब आगे की प्रक्रिया थोड़ा सा समझते हैं, ठीक है। अब मान लीजिए कि हमारा जो 25 इंची का जो वायर है वो आप क्या करेंगे, 25 इंची का वायर इस पर आप winding करेंगे, लपटेंगे, ठीक है। तो मान लीजिए कि ये 25 इंची का जो वायर है वो इस पर लपेटने पर हमको 5 टर्न आ रहा है, नहीं समझ में आ रहा, देखिए हम आपको बताते हैं, ठीक है। जैसा कि मान लीजिए कि यहाँ से हम स्टार्ट किए, ठीक है, और कुछ इस प्रकार से करेंगे, ठीक है। तो ये एक हो गया, ये दो हो गया, इसको परत बाई परत किया जाता है, हम आपको केवल समझाने के लिए बता रहे हैं, ठीक है। ये दो हो गया और ये तीन हो गया, ठीक है। तो जो आप 25 इंची का जो वायर आप नापेंगे तो उसको आपको क्या करना है, इस पर लपेटना है, ठीक है। तो लपेटने से आपको पता चल जाएगा कि 25 इंची का जो वायर है वो कितना टर्न जा रहा है, क्या। तो मान लीजिए आप कि 25 इंची का जो वायर है वो पाँच टर्न जा रहा है। इसमें कितना टर्न जा रहा है, पाँच टर्न, ठीक है। आप अपना से हिसाब से माप लीजिएगा, जितना होगा टर्न वो आप अपने हिसाब से कैलकुलेशन बता देते हैं, सब आप कर लेंगे, ठीक है। तो मान लीजिए एवरेज में कि 25 इंची जो है ना कॉइल, ये कितना जा रहा है, पाँच टर्न जा रहा है, ठीक है। कितना जा रहा है, पाँच टर्न जा रहा है, समझ में आ रहा है। पच्चीस इंची का कॉइल इस बॉबिन में पाँच टर्न जा रहा है, ठीक है। और ये पच्चीस इंची जो है ना पाँच टर्न जा रहा है और इसमें क्या करता है, ये एक वोल्ट का निर्माण कर रहा है, ठीक है। समझ में आया बात, पच्चीस इंची कॉइल पाँच टर्न एक वोल्ट, कहने का मतलब ये है कि एक वोल्ट निर्माण करने के लिए हमको कितना टर्न चाहिए, पाँच टर्न लगाना पड़ेगा। किसमें, इस बॉबिन में। एक वोल्ट निकालने के लिए हमको पाँच टर्न लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो हमको चाहिए कितना, बारह वोल्ट, ठीक है। तो बारह वोल्ट के लिए हम क्या करेंगे, बारह गुने पाँच, ठीक है, पाँच टर्न आ रहा समझ, मतलब कितना हो जाएगा, बारह पचे साठ टर्न, ठीक है। मतलब ये कि जब आप इस बॉबिन में साठ टर्न लपेटेंगे तो साठ टर्न पर जो हमारा लूप निकलेगा वो कितना वोल्टेज का निकलेगा, बारह वोल्ट का निकलेगा। अब तो समझ में आ गया। चलिए अब जैसा कि मान लीजिए कि आपको बीस वोल्ट का एक लूप निकालना है, ठीक है, बीस वोल्ट की जरूरत है। तो यहाँ पर देखिए एक वोल्ट के लिए पाँच टर्न, तो बीस वोल्ट के लिए कितना टर्न, तो बीस गुने हम क्या करेंगे, पाँच टर्न कर देंगे, ठीक है। अरे इसमें तो कितना हो जाएगा, सौ टर्न हो जाएगा, ठीक है। अरे समझ मतलब इस पर सौ टर्न पर क्या हो जाएगा, निकलेगा जो लूप निकलेगा वो हमारा बीस वोल्ट का हो जाएगा। अरे समझ, चलिए देखिए अगर मान लीजिए कि आपके बॉबिन में पाँच टर्न ना होकर के चार टर्न अगर होगा तो हम बारह चौका अड़तालीस टर्न पर हम क्या करेंगे, बारह वोल्ट का निकालेंगे, ठीक है। उसी प्रकार यहाँ पर बीस चौका अस्सी टर्न पर निकालेंगे, ठीक है। मतलब पच्चीस इंच के कॉइल आपके बॉबिन में जितना टर्न होगा उतना से इसको गुना करना है। क्लियर से समझ में आ गया। अब जैसे कि मान लीजिए कि आपको चौबीस वोल्ट का निकालना है लूप, ठीक है, इसमें से बारह वोल्ट चौबीस वोल्ट का निकालना है, तो हम क्या करेंगे, कितना टर्न पर निकालेंगे, तो चौबीस गुने क्या कर देंगे हम, पाँच टर्न कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, पाँच चौका बीस और पाँच दूना दस और दो बारह, एक सौ बीस हो जाएगा क्या, तो एक सौ बीस टर्न हो जाएगा। तो एक सौ बीस टर्न जब आप इसमें लपेटिएगा तो वहां से जो हमारा लूप निकलेगा वो कितना वोल्ट का हो जाएगा, चौबीस वोल्ट का हो जाएगा, ठीक है। आ रही समझ में। चलिए दोस्तों अब हम लोग क्या करते हैं, आपको थोड़ा सा बताते हैं कि हमारा ये जो ट्रांसफार्मर होता है, हमारा ये जो ट्रांसफार्मर होता है वो जो होता है ना नाइनटीन वोल्ट पर ऑपरेट होता है, ठीक है। नाइनटीन वोल्टेज पर क्या करता है, ये ऑपरेट होता है, ठीक है। कितना वोल्टेज पर, नाइनटीन वोल्ट, मतलब नब्बे वोल्ट पर क्या होता है, ये ऑपरेट होने लगता है, मतलब चालू हो जाता है, ठीक है। और हमारे यहाँ जो जो वोल्टेज अवेलेबल होता है वो कितना वोल्टेज होता है, दो सौ तीस वोल्ट, दो सौ बीस वोल्ट होता है, ठीक है। समझ में आ रहा बात। तो इसको हम दो सौ तीस को एवरेज मान लेते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, 230 वोल्ट हमको मतलब हमारे यहाँ अथी अवेलेबल होता है और हमको 90 वोल्ट ऑलरेडी इसमें प्रेजेंट रहता है, मतलब ये 90 वोल्ट पर स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर 90 वोल्ट को जब हम माइनस कर देंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर जाएगा चार एक, मतलब 140 वोल्ट, ठीक है। तो हमको क्या करना है, इस Transformer से 140 वोल्ट का निर्माण करना है, मतलब 140 वोल्ट बनाना है, ठीक है। अरे समझ, तो चलिए देखिए यहाँ पर अब हमको यहाँ पर देखिए एक वोल्ट के लिए पाँच टर्न, तो 140 वोल्ट के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर 140 गुने पाँच कर देंगे, क्या यहाँ पर क्या हो जाएगा, 700 टर्न हो जाएगा। समझ में आ रही बात, 700 टर्न मतलब 700 टर्न। यहाँ पर देखिए यहाँ से लेकर के चलिए देखिए थोड़ा सा हम बताते हैं, हमारा 700 टर्न पर क्या हो जाएगा, पहला मतलब 140 वोल्ट ऑपरेट होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। आ रही समझ में? चलिए देखिए तो यहाँ पर थोड़ा सा समझ लीजिए कि यहाँ से हम कॉमन का स्टार्ट करेंगे तो यहाँ से यहाँ तक 12 वोल्ट का लूप निकालेंगे, तो यहाँ से यहाँ तक ले कितना हो जाएगा, 12 वोल्ट का लूप 60 टर्न पर, तो यहाँ से यहाँ तक ले हमारा हो जाएगा 60 टर्न, ठीक है। 60 टर्न पर 12 वोल्ट का लूप निकला और ये हमारा क्या हो जाएगा, ये सीरीज में रहता है ऐसे, ठीक है। समझ में आ रहा बात। अब चलिए देखिए अब हम क्या करेंगे, इसके बाद अगर आपको 24 वोल्ट का निकालना है तो 60 वोल्ट तो यहाँ पर हो गया और 60 वोल्ट और सॉरी 60 टर्न तो यहाँ तक हो गया, 60 टर्न और आप लपटेंगे तो यहाँ पर जो आपका लूप निकलेगा वो आपका 24 वोल्ट का निकल जाएगा, ठीक है। आ रही है समझ में? चलिए देखिए तो गाइस यहाँ पर देखिए हमारा पहला कॉमन का निकल गया, 12 वोल्ट का भी लूप निकालते हैं हमने 60 टर्न पर। उसके बाद अब हमारे पास 8 टर्न हो गया, सॉरी 8 यहाँ पर टर्न लूप हो गया, ठीक है। तो 8 लूप में से हमारा जो पहला लूप निकलेगा वो कितना टर्न पर निकलेगा, तो हमारा जो पहला टर्न है वो 140 वोल्ट का हो जाएगा क्या। तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक 140 वोल्ट के लिए 700 टर्न, तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक हमारा क्या हो जाएगा, 700 टर्न का हो जाएगा, ठीक है, 700 टर्न का हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ रही बात? तो देखिए यहाँ तक जो था हमारा 60 टर्न हो गया ना, तो 60 टर्न तक यहाँ इसके बाद यहाँ पर कितना लपटेंगे अब आपको, यहाँ पर 60 घटा देंगे तो यहाँ पर जाएगा 640 टर्न, ठीक है। तो यहाँ से हमारा 12 वोल्ट के बाद आप क्या करेंगे, 640 टर्न जब आप लपटेंगे तो जो पहला लूप निकलेगा वो क्या हो जाएगा, सेकेंडरी winding का पहला लूप निकलेगा, जिसका कनेक्शन हम रोटरी Switch में करेंगे, ठीक है। अब चलिए देखिए पहला हो गया, पहला के बाद देखिए यहाँ पर ये तो पहला लूप निकल गया क्या, उसके बाद हमको अब क्या 8 गो में से तो एक निकल गया, तो बचा हमारा 7 को लूप। तो अब 7 को जो हमारा लूप बचा वो सातों लूप अब कितना टर्न पर निकालेंगे, कितना वोल्टेज पर निकलेगा वो हम आपको बताते हैं, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पर बचा हमारा 140 वोल्ट, ठीक है। 140 वोल्ट में से हमको 7 को लूप निकालना है, तो 7 से इसको डिवाइड करेंगे तो कितना बढ़ता कटेगा, 20 वोल्ट पर निकलेगा, ठीक है। कितना वोल्ट पर, 20 वोल्ट पर लूप, ठीक है।
आ रही समझ में? मतलब ये कि ये जो हमारा सेकेंडरी winding का पहला लूप के बाद दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, आठवां जो, सातवां, आठवां जो लूप निकलेगा वो बीस बीस वोल्ट पर निकलेगा, ठीक है। कितना वोल्ट पर निकलेगा? बीस बीस वोल्ट पर निकलेगा, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर हम आपको बताया है कि बीस वोल्ट जो है वो सौ टर्न पर निकलेगा। तो इस पहला का लूप के बाद हम क्या करेंगे, सौ टर्न लपटेंगे, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक। अरे इसमें कितना टर्न, सौ टर्न लपटेंगे तो हमारा दूसरा लूप निकलेगा जो सौ टर्न बीस वोल्ट के बराबर होगा, ठीक है। अरे इसमें फिर उसके बाद दूसरा से तीसरा हम क्या करेंगे, प्रत्येक लूप हमारा बीस बीस वोल्ट का होना चाहिए, तो बीस वोल्ट के लिए सौ टर्न, तो फिर अगला हम क्या करेंगे, फिर सौ के बाद अगला सौ टर्न लगाएंगे तो हमारा तीसरा वोल्ट तीसरा लूप निकलेगा, फिर सौ टर्न लगाएंगे तो चौथा निकलेगा, पांचवा निकलेगा, छठा, सातवां, और इसी प्रकार से हम क्या करेंगे, आठवां लूप निकल जाएगा, ठीक है। आ रही है समझ में? मतलब ये कि यहाँ से यहाँ तक ले क्या हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात, मतलब सात सौ टर्न आपको लगाना पड़ेगा। समझ में आ रहा बात? तो यहाँ तक जब आप इसको टर्न लगा दीजिएगा सौ सौ टर्न, तो यहाँ पर जो हमारा आठवां लूप निकलेगा ये हमारा winding का, सॉरी Transformer winding का सबसे लास्ट वाला लूप हो जाएगा, ठीक है। आ रही है समझ में? तो इस प्रकार से इस Transformer का कनेक्शन किया जाता है, इस प्रकार से इस Transformer का winding का ये कैलकुलेशन है, इस प्रकार से कैलकुलेशन करके इस winding सॉरी इस Transformer का winding किया जाता है, इसका डाटा निकाला जाता है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर ये आठ लूप निकल गया, इस आठों लूप का कनेक्शन हम tottery Switch में कर देते हैं, और इस जो हमारा बारह वोल्ट का जहाँ पर उपयोग करेगा तब उपयोग होगा वहाँ पर बारह वोल्ट का उपयोग करेंगे, चौबीस वोल्ट का उपयोग होगा चौबीस वोल्ट का उपयोग करेंगे। समझ में आ गई बात? आ रही है समझ में? चलिए तो गाइस हम यहाँ पर आशा करते हैं कि आपको ये जो पूरा डिटेल इसका कनेक्शन बताया वो कनेक्शन आपको क्लियर रूप से समझ में आ गया। आपको जितना मर्जी है उतना वोल्ट का यहाँ पर क्या कर सकते हैं, पच्चीस इंची का एक वोल्ट और एक वोल्ट पच्चीस इंची जो है हमारा टर्न पाँच टर्न जाएगा, यहाँ पर पाँच टर्न पर एक वोल्ट, तो आपको जितना वोल्ट चाहिए उतना टर्न में आप क्या करेंगे उसको गुना कर देंगे, तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, उतना टर्न पर हमारा ये वोल्टेज निकल जाएगा, ठीक है, सॉरी ये लूप निकल जाएगा। अरे इसमें जैसा कि मान लीजिए कि आपको तीस वोल्ट चाहिए, ठीक है, तो तीस गुने क्या करेंगे, एक वोल्ट पाँच टर्न पर, तो तीस वोल्ट तीस गुने पाँच करेंगे तो कितना हो जाएगा, डेढ़ सौ टर्न, ठीक है, समझ में आ रही बात। तो डेढ़ सौ टर्न पर जो हमारा लूप निकलेगा वो कितना वोल्टेज का निकलेगा, तीस वोल्टेज का निकलेगा। आगे समझ में? चलिए, तो ये था हमारा ये zero point two five K V जो हमारा Transformer था इसके winding का ये डाटा। आगे समझ में? तो गाइस हम आशा करते हैं कि हम जो आपको यहाँ पर क्लियर रूप से बताया वो आपको क्लियर रूप से समझ में आ गया होगा। तो गाइस आपको ये वीडियो कैसे लगी कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी होगी तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों में इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा ताकि आपको दोस्तों को भी ये इन्फॉर्मेशन मिल जाए। और इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारी अगले आने वाली नोटिफिकेशन जो है ना वीडियो का वो आपको सबसे पहले मिले, ठीक है। तो चलिए गाइस आज के लिए इतना ही, फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।